लखनऊ विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर आलोक राय जी, विद्या भारती के क्षेत्रीय संगठन मंत्री श्री हेमचंद्र जी, विद्या भारती अवध प्रांत के संयोजक professor R R Singh ji, Vidya Bharati उच्च शिक्षा पूर्वी के संयोजक डॉक्टर जयशंकर पांडे जी, विद्या भारती अवध प्रांत के सह संयोजक डॉक्टर मंजुल त्रिवेदी जी, उपस्थित अन्य महानुभाव एवं अध्यापकगण, जिसको आज सम्मानित किया गया है, ऐसे सभी महानुभाव, प्रिय विद्यार्थियों, देवी और सज्जनों, विद्या भारती उच्च शिक्षा संस्थान से संबंध Rajat PG College में समसामयिक विषय पर आधारित राष्ट्रीय संगोष्ठी राष्ट्र निर्माण के संदर्भ में अतीत का पुनरावलोकन आयाम एवं चुनौतियाँ तथा नवनिर्मित Badminton Academy के लोकार्पण समारोह में आप सभी के सम्मुख उपस्थित होकर मुझे अपार प्रसन्नता का अनुभव हो रहा है। सबसे पहले मैं श्री रजत राजन सिंह जी, श्री प्रशांत भाटिया जी, श्री अनिल सिंह जी, श्रीमती पुष्पलता सिंह, Pandit Jagdamba Prasad Tripathi ji, doctor S P S Sandhu ji, Shri Subhash Tuli ji, doctor Madhulika Singh ji, doctor Sarvesh Kumar Tripathi ji, doctor Sambhavna Pant ji तथा श्रीमती मोनिका स्वाई जी को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएँ देती हूँ, जिन्हें आज यह विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करने हेतु सम्मानित किया गया है। मुझे विश्वास है कि ये सम्मान आपके कार्य को और आगे ले जाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इसके साथ ही आपके कृत्यों से हमारी युवा पीढ़ी भी प्रेरणा प्राप्त करेगी। मित्रों, राष्ट्र का विकास किसी एक व्यक्ति से नहीं होता है, बल्कि सभी के संयुक्त योगदान एवं सहयोग से होता है। राष्ट्र के उत्थान में सभी नागरिकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ऐसे में राष्ट्र की संस्कृति के चरित्र का मापदंड वहाँ रहने वाले नागरिकों के मूल्य, ज्ञान, चरित्र एवं विचारधारा की शक्ति से आंका जाता है। भारतीय संस्कृति और ज्ञान ने पूरे विश्व में अपनी विशेष छाप डाली है। इसलिए वो भारतीय जिस देश में रहता है, पूरी लगन और ईमानदारी से उस देश की भी सेवा करता है। आप सबने देखा प्रधानमंत्री जी का तीन दिन का प्रवास, देखा होगा ना, मैं ज़्यादा बोलने के नहीं हूँ, लेकिन आप सबने देखा होगा कि प्रधानमंत्री श्री ने जो तीन देशों का प्रवास किया, इसमें भारतीय कितने थे और वहाँ के देश को आगे ले जाने के लिए ईमानदारी से काम कर रहे हैं, वहाँ प्रधानमंत्री जी ने अपने वक्तव्य में बोला। मित्रों, यही हमारी संस्कृति है, जहाँ रहो वहाँ देश की सेवा करो। हमारा देश भारत एक राष्ट्र होने के साथ ही एक महान परंपरा, एक वैचारिक अधिष्ठान और एक संस्कार की सरिता भी है। हमारे देशवासियों ने सदियों से वसुधैव कुटुंबकम की भावना से कार्य किया है। हमारी भारतीय संस्कृति संपूर्ण मानवता के कल्याण की कामना करती है। समाज में कई ऐसे बड़े बदलाव हुए हैं जिनमें जनभागीदारी एवं सामूहिक प्रयास की बहुत ही बड़ी भूमिका रही है। आज किसी भी राष्ट्र की पहचान और उसके निर्माण में भौगोलिक सीमाओं, राष्ट्रीय प्रतीकों और उसकी सरकार की ही भूमिका नहीं होती, बल्कि वहाँ की संस्कृति, शिक्षा और इतिहास के पृष्ठों में दर्ज घटनाओं व कथाओं तथा लोक प्रचलित जग साहित्य की भी भूमिका होती है। राष्ट्र का नागरिक उन कथाओं को विश्वासों व स्मृतियों में अनंत काल तक जीवित रखता है तथा उससे अनुप्राणित होकर जीवन पथ का नियमन करता है। इसके परिणाम स्वरूप उपजी चेतना ही सामूहिक जनचेतना एवं अंत में राष्ट्रीय चेतना के रूप में बदल जाती है, जिससे राष्ट्र का निर्माण होता है। आज हमारा भारत आध्यात्मिक व वैभव संपन्न राष्ट्र के रूप में विश्व के अन्य राष्ट्रों की पंक्ति में अग्रणी स्थान पर खड़ा है। भारत को विश्व की सर्वश्रेष्ठ संस्कृति के रूप में भी जाना जाता है। पिछले पाँच हजार वर्षों की सभ्यता के इतिहास में विश्व के अनेक देशों के मूल्यों, धर्म, संस्कृति में परिवर्तन देखा गया है, परंतु भारत के मौलिक मूल्यों में आज भी अक्षुण्णता और निरंतरता बनी हुई है। आज भारत आज़ादी के अमृत महोत्सव में देशवासियों की सहभागिता से अपनी राष्ट्रीय प्रतीकों को पुनः प्रतिष्ठित कर रहा है। इसके साथ ही यह अमृत काल हमारे लिए प्रेरणा है कि हम स्वतंत्र भारत में देश की सीमाओं की रक्षा करने वाले वीर शहीदों के त्याग, बलिदान व उनके विचारों को आत्मसात करने का भी संकल्प ले सकते हैं। आज हमें नई पीढ़ी को प्राचीन भारतीय ज्ञान, विज्ञान और अध्यात्म से परिचित कराने की आवश्यकता है, क्योंकि हमारी युवा आबादी हमारी शक्ति है। हमारा देश आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आत्मनिर्भर भारत बनने की दिशा में तत्पर है। ऐसे में हमारे युवाओं को वैश्विक अर्थव्यवस्था की चुनौतियों हेतु तैयार करने में शिक्षण संस्थानों की भूमिका महत्वपूर्ण है। हमें इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए श्रेष्ठ शिक्षा पद्धतियों को अपनाकर विद्यार्थियों को विश्व स्तरीय शिक्षा प्रदान करना होगा। शिक्षा प्रत्येक राष्ट्र के लिए विकास और सशक्तिकरण का आधार है। शिक्षा का आशय सिर्फ पुस्तकीय ज्ञान से नहीं है, बल्कि एक ऐसी शिक्षा से है जो वास्तव में मानव को मानव बना सके और उसके मूल्यों की पहचान करा सके। अच्छी शिक्षा के द्वारा ही समाज में प्रेम, सद्भाव और मानवता का संदेश फैलाया जा सकता है। इस संदर्भ में गांधी के आदर्शों को मानने वाले नेल्सन मंडेला ने भी कहा था कि शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार है जिसका उपयोग आम दुनिया को बदलने के लिए कर सकते हैं। इस प्रकार के संगोष्ठी के माध्यम से हम अपने विद्यार्थियों और शिक्षकों को अतीत से वर्तमान तक की तर्कपूर्ण घटनाओं से परिचित करा सकते हैं। आज़ादी के अमृत महोत्सव में यह आवश्यक भी है कि हम अपने प्राचीन गौरव को बढ़ाएं और युवाओं को इसके बारे में बताएं कि कैसे हमें कितने संघर्ष के बाद आज़ादी मिली है। मुझे विश्वास है कि इस संगोष्ठी के निष्कर्षों से निश्चय ही राष्ट्र निर्माण को एक नई दिशा प्राप्त होगी। मैं विद्या भारती से जुड़े सभी महानुभाव को इस बौद्धिक संगोष्ठी के आयोजन के लिए बहुत बहुत साधुवाद एवं इसकी सफलता के लिए शुभकामनाएं देती हूँ। मित्रों, आज Rajat PG College में नवनिर्मित Badminton Academy का उद्घाटन भी हुआ है। यह प्रधानमंत्री जी के फिट इंडिया मूवमेंट और हेल्दी इंडिया की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। प्रधानमंत्री जी ने कहा भी है कि फिटनेस एक जन आंदोलन बनना चाहिए। फिटनेस एक शब्द नहीं बल्कि स्वस्थ और समृद्ध जीवन का आधार है। हमारी संस्कृति में भी व्यायाम और खेल पर जोर दिया है। हमारे पूर्वजों ने कहा कि व्यायाम से ही स्वास्थ्य, लंबी आयु और सुख मिलता है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में खेल पर बहुत जोर दिया गया है। आज युवाओं ने फिटनेस को देश के विकास का मंत्र बना लिया है। मित्रों, आज आप सब इधर उपस्थित हो, हमारे अध्यापकगण, हमारे सभी स्टूडेंट्स वगैरह इस संगोष्ठी में हिस्सा ले रहे हैं। तो दो तीन बातें मैं और बताना चाहती हूँ। एक इक्कीस जून वर्ल्ड योगा डे है। इसके पीछे की कहानी आप सब लोग जानते हैं, इसी वजह से मैं रिपीट नहीं करूंगी। लेकिन ये जब अमृत महोत्सव हो रहा है तब क्या सभी यूनिवर्सिटी के कॉलेजों में योग अमृत महोत्सव हो सकता है? 75,000 बच्चे इकट्ठा होकर योग की पहले तो प्रैक्टिस करें और 21 जून के दिन पूरा यूपी योगमय हो जाए, पूरा यूपी योगमय हो मित्रों। पहली कक्षा से लेकर उच्च कक्षा तक, चाहे सभी यूनिवर्सिटी, मेडिकल हो, कृषि हो, कोई भी यूनिवर्सिटी, सभी बच्चों को आज से ही प्रेरित करना पड़ेगा। और इसके लिए ट्रेनिंग हो, उसको जोड़ने का प्रयास हो, छोटे-छोटे ग्रुपों में उसको प्रैक्टिस करवाना, ये सब होगा तो ये हम काम कर सकते हैं मित्रों। और ये प्रयास सफल होता है मित्रों। मैं जब यूपी में आई तब मैंने सोचा था कि हमें हमारे बच्चों को पढ़ने की आदत नहीं है और इसी वजह पढ़े भोपाल पढ़े लखनऊ का कार्यक्रम मैंने शुरू किया था। और मुझे नहीं लगता था कि शायद 2-3 लाख बच्चे इकट्ठे होकर पढ़ेंगे, लेकिन जब सबने मिलकर प्रयास किया और हमारे बच्चों और टीचर्स पर विश्वास किया, तब एक ही दिन में पूरे यूपी में 10 लाख बच्चों ने एक ही स्थान पर पढ़ा था मित्रों। वो कोई भी हो, कोई भी बुक आप तय कर लो और बच्चे पढ़े। और 45 मिनट पढ़ने का आदेश किया था और मैं 3-4 स्कूल में गई थी, मैंने स्वयं भी बैठकर बच्चों के बीच में बैठकर पढ़ा था। इसके बाद कई स्थानों पर मैंने देखा टीचर्स मिलते हैं तो वो बताते हैं कि वीक में एक दिन 20 मिनट हम बच्चों को पढ़ने देते हैं। ये इसका परिणाम है मित्रों। इसी तरह खेल की बात हमारे प्रधानमंत्री जी ने की है। बच्चे हमारे क्रिकेट खेलते हैं, बैडमिंटन खेलते हैं, वो खेलते हैं, वो खेलते हैं, लेकिन हमारी जो परंपरागत खेल है वो तो हम भूल ही गए हैं मित्रों। और बिना खर्च वो खेल है, एक रुपया का खर्च नहीं होता है इसमें, फिर भी बच्चे आसानी से अपने छोटे कैंपस में खेल सकते हैं। क्या कबड्डी में कोई साधन की जरूरत है? है मत बताइए। नहीं।
लंगड़ी में कोई साधन की आवश्यकता है? नहीं है। जय बामन पीछे बोलने लगे, नहीं है। खो खो में कोई साधन की आवश्यकता है? नहीं है। बॉल फेंकने में सिर्फ बॉल ही चाहिए और कुछ चाहिए? नहीं चाहिए। तो ये सभी जो हमारी, हमें, हम लोग जब पढ़ते थे स्कूलों में, तब हमारी प्रतियोगिता इसमें ही होती थी और राष्ट्र कक्षा तक वो प्रतियोगिता होती थी मित्रों। और मैंने राजभवन के अधिकारियों को ये बता दिया है कि कॉलेज और यूनिवर्सिटी को मिलकर ये पाँच छः गेम्स खेलना है और साथ साथ में लोकगीत, भजन वगैरह भी बच्चों को सिखाना है मित्रों। ये बात कुलपति जी ने सही कही मित्रों। कॉलेज में आए, एक दो लेक्चर ले लिए, एग्जाम हो तो सुपरविजन कर दिया, रिजल्ट दे दिया, एग्जाम ले ली, रिजल्ट दे दिया, फिर जय श्री कृष्ण। कॉलेज के स्टूडेंट के साथ क्या करना चाहिए, साल भर क्या करना चाहिए कि जिसकी वजह से पूरी यूनिवर्सिटी, पूरी कॉलेज में बच्चे अलग-अलग स्थान पर दिखाई पड़े आपको। कोई खेलता हो, कोई वो करता हो, कोई पढ़ता हो, कोई लैब में जाकर लैब में प्रयोग करता हो, तो कोई लाइब्रेरी में जाकर पढ़ता हो। कोई ऐसा स्थान न होना चाहिए कि जहां हमारे बच्चे दिखाई ना पड़े मित्र। उस पता नहीं दो घंटे में तो कॉलेज खाली हो जाती है। सही है कि गलत है? गलत हो तो मुझे माफ कर देना। दो घंटे में, और इसी वजह से मैंने भाषा विश्वविद्यालय को ये बताया है मित्रों। पहली हमारी माँ थी, हम लोग भी थे, लोरी गाते थे बच्चों को सुलाने के लिए। आज क्या है, मोबाइल रख देते हैं, सुनो बेटा सुनो, मैं मैं किचन में काम कर रही हूँ। ये स्थिति बनी है। और हमारी एक महिला लोकगीत गाती है, कहाँ बैठे? बहुत अच्छा है मित्रों, ये जो हमारे लोकगीत में ही हमारी संस्कृति, लेकिन हम भूल गए। मैं तो इससे भी आगे जाकर ये बोलती हूँ कि जो हमारी विवाह प्रथा है, इसमें भी संस्कार है मित्रों, इसमें भी संस्कार दिखाई पड़ते हैं। और पूरा समाज इकट्ठा होकर एक बेटी को या तो बेटे को विवाह में सम्मिलित होकर उसको आशीर्वाद देते हैं। तो ये परंपराएं हम भूल गए हैं मित्रों। एक हॉल किराए पर ले लिया, और ऑर्डर दे दिया, भाई जरा ये बत्तीस भोजन तैयार करवा देना और हम आकर भोजन करके चले जाएँगे, उनका हस्तमिलाप जब होना ही होगा, हम तो भोजन करके चले गए। वो है एक। क्या हमारी जो परंपराएँ थी, पूरा परिवार, और कभी-कभी तो ऐसा होता था कि भाइयों में कब झगड़ा होता था, बोलते नहीं थे, लेकिन ये लग्न प्रसंग, विवाह प्रसंग ऐसा था कि भाइयों को काका मामा सबको इकट्ठा कर देते थे, सबको इकट्ठा कर देते थे मित्रों। ये हमारी परंपराएँ हम लोग भूल गए हैं और इसी वजह से भाषा विश्वविद्यालय को मैंने कहा है कि आप ये लोरी या तो ये गीत, ये सब आज की बेटियां को भी सिखाओ और ऐसे बुक्स तैयार करो, समाज के सामने रखो। ये यूनिवर्सिटी का काम है और यूनिवर्सिटी करना चाहिए मित्रों। संस्कृत विभाग है, भाषा विभाग है, सब कुछ है, लेकिन जो आपके सामने बुक है वो बुक पढ़ाया करो, इसके अलावा हमें कुछ नहीं करना है उस मित्रों। रिसर्च करना, पब्लिक के सामने जाना, और इसी वजह से मैंने शुरुआत से ही हमारे सभी, सभी वीसी और उनकी टीम को ये बताया है कि विश्वविद्यालय और कॉलेज का कैंपस छोड़कर गांव तक पहुंचिए, महिलाओं तक पहुंचिए, आंगनवाड़ी तक पहुंचिए, कृषि मतलब किसान तक पहुंचिए, तब मैं मानती हूं कि सही अर्थ में इसके पीछे जो हम खर्च कर रहे हैं वो सार्थक होगा मित्रों। बाकी कोई अर्थ नहीं मित्रों। कॉलेजों में नेक एक्रेडिटेशन मित्रों, शिक्षा में पारदर्शकता, सकारात्मकता, गुण वृद्धि, मूल्य वृद्धि, ये कैसे आएगी मित्रों? और इसी वजह से नेक एक्रेडिटेशन के लिए जो प्रयास हो रहा है, सभी वीसी इसमें डूबे हुए हैं, हम कहूँ तो चलेगा, क्योंकि मैंने फर्जियात किया है कि डरिए मत, सी ग्रेड आएगा तो मुझे मान्य है, ए ग्रेड आएगा तो भी मुझे मान्य है, लेकिन करिए, मेहनत करिए और आगे बढ़िए नेक एक्रेडिटेशन में। और प्रयास ये भी होना चाहिए कि यूनिवर्सिटी नेक में तो जाएगी, जा रही है मित्रों, हम प्रेजेंटेशन करवा रहे हैं, कॉलेजों को भी नेक एक्रेडिटेशन के लिए प्रयास करना चाहिए और जाना चाहिए मित्रों। तब पता चलेगा कि हम कहाँ स्टैंड करते हैं, उस कहाँ स्टैंड करते हैं, एक्रेडिटेशन में क्या-क्या लिखा हुआ है, क्या चल रहा है या, आ, आपकी कॉलेज या तो यूनिवर्सिटी में, तब पता चलेगा कि हम कहाँ स्टैंड करते हैं, कहाँ ज़रूरत है काम करने की, बदलाव करने की। जब तक नहीं जाएंगे तब तक कुछ नहीं होगा। लास्ट में अभी हम लोगों ने प्रयास किया है बायोमेट्रिक सिस्टम।
बायोमेट्रिक सिस्टम, उपस्थिति, इसमें जो आधा घंटा भी टीचर लेट आता है तो बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है, कभी सोचा है हम लोगों ने? फिर आप कोई बच्चों को ये नहीं बोल पाओगे कि आप क्यों लेट आते हो। बच्चे बोलेंगे नहीं, लेकिन मन में तो वो होगा कि आप तो ग्यारह बजे नहीं, साढ़े ग्यारह बजे आते हो और हमें बताते हो कि आप क्यों लेट आते हो। कोई प्रभाव होने वाला नहीं है मित्रों। हमारा समय है सात बजे से ग्यारह बजे तक, एक बजे तक, तो हमारी पूरी पूरा पूरा समय, चाहे लेक्चर पूरा हो जाए तो लाइब्रेरी में जाकर बैठिए, बच्चों के साथ बैठिए, चर्चा कीजिए, कुछ न कुछ काम करता रहना चाहिए। पूरा प्लानिंग हमारे सामने होना चाहिए कि आज मैं पूरा समय यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में, स्कूल में या तो हायर सेकेंडरी स्कूल में निभाऊंगा, तब मैं और क्या करूंगा मित्रों। ये थिंकिंग करने की बहुत ही आवश्यकता है मित्रों हम सबको। मानव शक्ति है हमारे पास इतनी, ह्यूमन रिसोर्स है हमारे पास इतना, फिर भी देखिए कितने बच्चे हमारे बीच में से मर जाते हैं, कितनी माताएं प्रसव में मर जाती है, कितने किसान आत्महत्या कर लेते हैं, कितने युवा मेंटली अपसेट रहते हैं। क्या ये सब हमारा दायित्व नहीं है कि हमारी कॉलेज में, स्कूल में आने वाले जो बच्चे हैं, वो बच्चों को क्या परेशानी है, किस तरह आते हैं स्कूल में, क्या उसका परिवार क्या कर रहा है, परिवार में कोई दिक्कत है कि नहीं है, ये सब नहीं देखेंगे तो ये जो मैंने कहा आत्महत्या वगैरह वगैरह होती रहेगी मित्रों, ये होती रहेगी। और सबसे अच्छी बात ये है कि हम साथ में मिलकर सभी बच्चों की पहचान करें और बच्चों में क्या टैलेंट है वो टैलेंट हम पहचानें कि वो संगीत में आगे जा सकता है, वो खेल में आगे जा सकता है, वो स्पीच में आगे जा सकता है, वो पेंटिंग में आगे जा सकता है। तो इस हिसाब से उसको कुछ न कुछ प्रवृत्तियाँ मिलनी चाहिए कि जिसकी वजह से उसकी टैलेंट को वो आगे बढ़ाते रहे। मित्रों, आप सब एक कार्यक्रम में आए और एक अच्छा संगोष्ठी का आयोजन आपने किया है। और अच्छी बात यह है कि कभी-कभी ऐसी संगोष्ठी बहुत ही कम होती है, लेकिन विद्या भारती एक ऐसी संस्था है जो समय-समय पे वेबिनार करना, समाज में अच्छा काम करने वालों का सम्मान करना, और जब नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई तब बैठकर खास करके आंगनबाड़ी महिला बाल कल्याण विभाग आईसीडीएस यूनिट के बच्चे, छोटे-छोटे बच्चों के साथ यूनिवर्सिटी को इसके जोड़ना है, इसके लिए उन्होंने काफ़ी प्रयास किया। एक पूरा अभ्यासक्रम सिलेबस एक महीने में तैयार किया कि हमारी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री तीन साल के, चार साल के, पाँच साल के बच्चों को कौन सी पद्धति से पढ़ाएगा, क्या पढ़ाएगा, स्टोरी क्या होगी, योगा क्या होगा, एक्सरसाइज क्या होगी, गीत क्या होगा, मैथ्स में क्या पढ़ाओगे, पर्यावरण में क्या पढ़ाओगे, ऐसे सोच समझकर ये बुक बनाई, लेकिन वहाँ से अटके नहीं। इसके आगे जाकर लखनऊ में और काशी में, बनारस, दोनों स्थान पर 300-300 आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों का तीन दिन का प्रशिक्षण शिविर किया और ये बुक के माध्यम से उसको सिखाया गया कि छोटे-छोटे बच्चों में आप किस तरह मूल्यनिष्ठ शिक्षण उसको दोगे और किस तरह उसको आगे ले जाने के लिए प्रयास करोगे, भोजन कैसा होगा, बात स्टोरी वगैरह कैसी होगी और किस तरह आप पढ़ाओगे। इसके <clears throat> बहुत ही काम किया। इसमें मैं उपस्थित इस वजह से मुझे पता है। एक ये सभी कार्यक्रम को आगे बढ़ाना चाहिए और जो विशेष ज्ञान प्राप्त करने वाले हमारे अध्यापक, एक छोटी हमारी बेटी जो कार्यकर्त्री के रूप में आंगनबाड़ी में काम करती है, इसके साथ जोड़ने की आवश्यकता है मित्रों, इसके साथ जोड़ने की आवश्यकता है कि एक छोटी लड़की, एक महिला, ये पचास-पचास छोटे-छोटे बच्चों को किस तरह रखती है मित्रों, किस तरह संभालती है। कोई बच्चा को वॉशरूम जाना है तो कोई बच्चों को रोना आता है, कोई बच्चों को भूख लगी है तो कोई बच्चे को घर पर जाना है। ऐसी परिस्थितियों में वो बच्चों को संभालती है और इसी वजह से मैं उसको कहती हूँ कि उनको अभिनंदन कीजिए कि छोटे-छोटे बच्चे धीरे-धीरे करके बारह साल के बाद आपकी कॉलेज में आएंगे, आपकी कॉलेज में आएंगे। और आप चाहते हैं कि हमारी कॉलेज में अच्छे बच्चे आए तो नीचे काम करिए, नीचे काम करिए तो ऊपर वो ही बच्चे आएंगे। और हमारी जो नई, जो नेशनल पॉलिसी है, इसमें ये कहा गया है कि 2030 तक 50% बच्चे कॉलेज में दाखिल होना चाहिए। अब जो नीचे से कुछ नहीं होगा सभी बच्चे आंगनवाड़ी में ही दाखिल नहीं होंगे, इसके बाद कक्षा एक में नहीं आएंगे, इसके बाद नौ में नहीं आएंगे, ग्यारहवीं कक्षा में नहीं आएंगे, तो आपके कॉलेज में कैसे आएंगे? तो ये पचास परसेंट का जो टारगेट है हमारा, उसको भी लक्ष्य करना है और साधना है, हमारा लक्ष्य पूरा करना है, तो हमें सभी से के जी टू पी जी जोड़ना ही पड़ेगा। और आज आपके बीच में मैं आई और मेरा सम्मान किया, आपने सभी हमारे महानुभावों का सम्मान किया, इसकी वजह से मैं ये Rajat PG College का सभी आचार्य से आचार्य, ट्रस्टी और अध्यापकों को बहुत बहुत बधाई देती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। धन्यवाद।